तुमेग चैनल मैमी नजासवाल फ्रौंग देरादून आज हम बनाएंगे प्याज की रोटी प्याज का प्राठा नी रोटी जो की सभी को अच्छा लगता है बच्चे भी बड़ी सोक से खाते हैं बढ़े भी सुक से कहते हैं और यह हम ने का है चल अब ऊचो शिक कुछ नियँ सब लिग की न खाले हैं ऐसे साथ मन भर गारेगे दाज की रोटी सब न गियारे हज चटनी उसके साथ surprised करीब लिया है ठोड़ा सा आड़ा सा अनरती लिया है ठोड़ा सा आठा प्लोथन के लिए मैं चार रोटी बनाने हैं इस रख रख 2 लोग है आज जाने के लिए तो चार रोटी बनाएंगे शोड़ा सा यह अठाटा और ये प्याज को हमने चौपर में अच्छे से बहुत बारिक काट लिया और ये तीन प्याज пять सब्सके लिगे या हुआ थे रोटी में तभी प्याज की अच्छी लगती है यह कि रदा अच्छी करें लिगे तक हरी मिर्च को चाटे है या काटें करहा है अब हम इसमें डालेंगे अपने स्वायत के नुशान नमक नमक मारी हैं सेदा नमक भी हुज होता हैं सेदा नमक डाल रहें इसमें और इसमें हम डालेंगे थोड़ी से मसाले थोड़ा सा लाल मुष्ट डालेंगे इसमें गरम मसाला थोड़ा सा डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे इसमें गरम मसाला हलका सा थोड़ा सा थोड़ा सा डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे थोड़ा सा डा अगर मिल जाए रोटियों को साथ तो फिर क्या ही बात है मज़े आजाते हैं रोटी खाने में तो चलिए अब मैं इसको आटे को गूंद लेती हूं मिक्स कर देंगे कि अगर नमक ने ढूंद लेंगे थोड़ा पानी के छोड़ता है अंगर नमक भी पानी चोड़ता है इसलिए थोड़ा थोड़ा तरह कर देंगे कि ऐख आठा हमारा गुल चुका है देखिए हमने ना इसमें मोएंड ड़ा है ना किसी चीज से आठा घुनना है सिंपल पानी से ठंडे पानी से अमने आटा गूंडिया देखिए इस तरह से आटा गूंडे अभी ये थोड़ी देर में रखके हो जाएगा गिला हो जाएगा इसलिए हम 33-33 की रोटी बना देंगे कि हमारा यह आटा गिला ना हो पाए इसको अच्छे से गूंदेंगे कुछ अच्छी लगती रोटी नहीं के साथ खाई जाए दही हो ना हो लेकिन घी तो जरूर होना जाएगा घी और एक अचार आटा गूंडिया हमारा ताहर हो चुका चलिए तवा रख लेते हैं हाथ को दूलेते हूं और तवा रख लेते हूं एक विखना रूटि को बेल लेते हूं इस्था से आप लेंगे मैं इसको गोल गोल लेंगे इससे पेडा बनाएंगे इस अच्छा में गोल या लोग जो बनाएं इस दहीं बनाएंगे अब उसके बाद हम रोटिसे केंगे चकले पर रखेंगे आप बेल लेंगे थोड़ा थोड़ा इस तरह से हम रोटी को बेल लेंगे च्पकने लग जाए चखले पर फिर से कर लेंगे क्योंकि हमारी रोटी चखले पर चिपटे ना चिपक जाएगी तो यह चकला भी खराब हो तूट जाएगी इसलिए रोटी को हमें आर्चाबदानी से बेल ला है जिससे के हमारी रोटी टूटे ना और अच्छे से मारी रोटी बन जाए अब हम तबे पे डालेंगे तबह हमारा गरम हो चुका ही तबह रख दिया हमने यह तबह रखावाई तबह पे हम डालेंगे रोटी क्योंकि हम रोटी बना रहे हैं इसलिए हम तबह पे गी बगएर कुछ नहीं लगाएंगे रोटी डालेंगे इस तरह ऐसे जब तक यह रोटी सिकरे हम दूसरी रोटी को बेल लेते हैं अब दूसरी हम बेल लेते हैं पलट देंगे इस तरह से एक तरक से माय रोटी सिख चुकी है हम इसको पलट देंगे इस तरह से है जब देखिए हमारी दर से सिख चुकी है यह दिखिए इस तरह से अब हम इसको पलटेंगे और कैसे सेखेंगे इसको कपड़ी से दवादवा के सेखेंगे, इस तरह से एक कपड़ा ये लिए इस तरह सी दवादवा के रूटी हम खुब करारी होने तक सेख लें इसको दोनों साइट से प्याच की रोटी तो थोड़ी देर में सिखती है थोड़ा दीमी गैस को मैंने बिल्कुल लोग कर रखा है इसलिए हमाई रोटी जल जाएगी उपर से अंदर से सिखेगी निए प्याग भी कच्छा रह जाएगा और रोटी भी कच्छी रह जाएगा अंदर यह इसलिए हमें इसको दीमी दीमी आज पे सेंख नी रोटी कुँ अ इस तरह जाएगा प्यूअ अधिया हमारी रोटी इस तरह से सिख चुकी है इधर से भी शिख गई है इधर से भी शिख चुकी है अब हम इसको क्या करेंगे एक लेंगे इस तरह से सारी रोटी इंचे लेंगे प्रीश अब बताते हैं यह रोटी को हम नहीं हिआ रखा रोटी में हम रखनेंगे यह देशी गी और इस तरह से हम खाएंगे इसमें हम लगाके भी खा सकते हैं रोटी में हम इस तरह से भी लगा लेंगे गी को लेंगे टुकड़ी को इस तरह से लगाएंगे रोटी में अच्छे से गील और इसमें हम किस तरह से लगा के खाएंगे दो को doing a 3 स्वरिव making लोग कि लिते हैं लोग चम माच से इसमिल होल ऐसा करिंगे इस तरह से है मोठ आइज गी कर ला पूर अब तो इसमें घी सारा सा खुब च लगाएं गी को खाना थे लिए बहुत ही अच्छा था थोड़ा बहुत ही जरूट सब को ही खाना चाहिए इस तरह से इस तरह से भी खा लेंगे और एक तरीका और भी एक रोटी खानेंगे जैसे हमने ये ग्ली को पिगला के गरम कर लिया विकल जाएगा हमारा गी पानी तरब मलब हो हम फिलошे 우리가 şekilde है लेता है जसमें तोड़ें गानी ङृषती है बादा ज़ु सकते हैं बादा जो नहीं करता है थो कहा थो कहा इस यह लोग ठोड़ी। का ज़िए नहीं अवर में चल्बाइब द़ता पर है को कि कि गी लाग पर करें तब यह एक अब दवा देंगे अप्टिक और फू बच्छी से गी भर ड़िनगे खाएंगे ज़से में टबे पे साथ घराएं, कई ते साथ हम अचार के साथ खाओ आप बहुत ही तेष्टी रूटी नहीं लगती है अब जब मैं बन्यूण को पराथा कैसे बनाओंगी रूटी नचाइं प्याज को छीज़िये चलिएट कैसे लगी हमारी आप विजेर करें पाफ्यार को कैसी लगी हमार भूंक को इस लगी अगर अच्य लगी निश्यार उप्तर कि आफ अब खरागीव यह रbolag मतेशनों सब्सक्राइब करने और सब्सक्राइब कि ने करने हमें 50 लोग बचे वे हैं जिन लोड़ों को ने हमें सब्सक्राइब किया है मैं उन्हों को बहुत अपने ताहे दिल से धन्यवाद और थैंक यू बोलती हूं और जिन लोड़ोंने नहीं किया है मारे चैनल को सब्सक्राइब वो किरपा कर ले ताकि यह और हमें होसला मिले आगे बढ़ने का चलिए मिलते अगली नहीं लाइसीपी के साथ बाई बाई वाई वीडियो देखने के लिए थेंक यू